नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज के समय में हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं हमें बहुत चीज़ों की रिक्वायरमेंट के लिए दोस्तों पैसे की आवश्यकता पड़ती है और पैसे के लिए दोस्तों हम बैंक के पास जाते हैं, एनबीएफसी कंपनी के पास जाते हैं और भी बहुत सारे फंड हाउसेज हैं उनके पास हम पैसे के लिए जाते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा लोन लेने के लिए हमारे दोस्तों अलग अलग तरह के हमें लोन रिक्वायरमेंट चाहिए। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको जो है एजुकेशन लोन चाहिए, अगर आप घर बनाना है तो उसके लिए आपको Home Loan की रिक्वायरमेंट पड़ती है, अगर आपको कोई गाड़ी लेनी है, व्हीकल लेना है तो उसके लिए दोस्तों आपको जैसे कार लोन है, बाइक लोन है, इस तरह से दोस्तों आपको व्हीकल लोन मिल जाएंगे। और अगर आपको पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए लोन चाहिए तो आपको जो Personal Loan है वो प्रोवाइड किया जाता है। यानी वेरियस टाइप के इधर लोन आपको हमारे जो इंडियन मार्केट में है इधर आपको देखने को मिल जाएंगे अपनी रिक्वायरमेंट के फुलफिल करने के लिए। लेकिन आप लोगों ने यह भी देखा होगा जितने तरह के ये अलग-अलग लोन है, एजुकेशन लोन है, व्हीकल लोन है, Personal Loan है, इनमें अलग-अलग तरह के जो डॉक्यूमेंट्स है हमें सबमिट करने पड़ते हैं बैंक के पास, एनबीएफसी कंपनी के पास या जितने भी जो फाइनेंस जो फंड हाउसेज है उनके पास। लेकिन जितने भी ये डॉक्यूमेंट रहते हैं अलग-अलग तरह के लोन में, एक चीज इनके अंदर कॉमन रहती है, वो रहती है CIBIL Score. जब भी आप बैंक के पास जाते हैं या किसी एनबीएफसी कंपनी के पास जाते हैं तो सबसे पहले वो हमारा CIBIL Score चेक करते हैं और उसी के बाद हमें लोन अप्रूव करते हैं, भैया हमारा सिबिल कैसा है। और अगर आप कई बार नोटिस भी किया हुआ, जिसका CIBIL Score अच्छा रहता है उसको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर लोन मिल जाता है और जिसका CIBIL Score थोड़ा सा कम रहता है उसको थोड़ा सा जो ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर लोन मिलता है। यानी अगर हम ओवरऑल कंक्लूजन देखते हैं तो जो CIBIL Score है एक महत्वपूर्ण जो भूमिका निभाता है हमारे लोन को अप्रूव होने में, रेट ऑफ इंटरेस्ट डिसाइड करने में। और अगर आप लोग देखते होंगे आपके पास जो मोबाइल पर हर महीने मेरे मोबाइल पर भी आपके मोबाइल पर मैसेज भी आता होगा कि आपका जो CIBIL Score है इस महीने इतना बढ़ गया, इतना गिर गया, आपका CIBIL Score इस तरह से वो कर रहा, आपका CIBIL Score चेक कर लीजिए। यानी एक बहुत सारा जो कंफ्यूजन हमारे माइंड में क्रिएट होता है CIBIL Score को लेकर, और ये लोन के लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, हम अपने CIBIL Score को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं और free of cost CIBIL score कैसे देख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि CIBIL Score देखने के लिए कई जगह पर बहुत सारे पैसे देने पड़ते हैं, उसी के बाद हम अपना CIBIL Score चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस video में हम CIBIL Score क्या है, किस तरह से इसको फ्री में चेक कर सकते हैं और किस तरह से हम अपना जो CIBIL Score है इंप्रूव कर सकते हैं, इस video के अंदर एक एक टॉपिक क्लियर करेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलकर सीखते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं जो CIBIL Score है आपके लोन और क्रेडिट के लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो भैया चलिए जानते हैं कि एग्जैक्टली CIBIL Score होता क्या है। मान के चलिए आपको लोन की रिक्वायरमेंट है तो उसको अप्रूव करवाने के लिए आप जाते हैं किसी लेंडर के पास। लेंडर डायरेक्टली किसी भी ऐसे स्ट्रेंजर को तो पैसे देगा नहीं, तो वो जाता है सिबिल के पास। सिबिल एक अलग ऑर्गेनाइजेशन है जितनी हमारी जो बैंकिंग ट्रांजैक्शन है, फाइनेंस ट्रांजैक्शन है, उनको मेंटेन करती है और उसी के बेस के ऊपर हमें CIBIL Score प्रोवाइड करती है। यानी फर्स्ट पार्ट में आप इधर सीख चुके हैं कि भैया जो ये स्कोर है प्रोवाइड कौन करता है। दोस्तों जो CIBIL Score है थ्री डिजिट का Credit Score है जो बिजनेस या इंडिविजुअल को प्रोवाइड किया जाता है उनकी Creditworthiness को जानने के लिए कि यानी हम जिसको लोन प्रोवाइड कर रहे हैं वो रीपेमेंट करने के लिए कितना ज्यादा सक्षम है। दोस्तों जो सिबिल की रेंज रहती है वो तीन सौ से लेकर नौ सौ के बीच में रहती है, यानी जितनी ज्यादा आपका CIBIL Score होगा उतना ही ज्यादा आपके लिए फायदेमंद होगा। तो सिबिल की जो पेरेंट कंपनी है वो है ट्रांस यूनियन सिबिल, जो 600 मिलियन से ज्यादा लोगों का डाटा रखते हैं। CIBIL Score है चार क्राइटेरिया के ऊपर मेंटेन किया जाता है। सबसे पहले लोन की रीपेमेंट हिस्ट्री, उसके बाद है आपके जितना भी जो क्रेडिट यूटिलाइजेशन है, यानी आपने कितना क्रेडिट यूज, यूज किया है, उसके बाद इंक्वायरी यानी लोन के लिए या क्रेडिट कार्ड के लिए आपने कितनी ज्यादा इंक्वायरी किया जाता है, उसके बाद आ जाता है क्रेडिट मिक्स, यानी इन पर वो आपका डिपेंड करता है। तो दोस्तों फाइनली आप समझ चुके कि भैया जो Credit Score या CIBIL Score होता क्या है। अगर आप भी अपना CIBIL Score फ्री में चेक करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली Piramal Finance के ऊपर जाकर उधर आप फ्री में CIBIL Score चेक कर सकते हो। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इधर आपको इनके जो और प्रोडक्ट है, Business Loan है, फाइनेंसिंग है और जो लोन के जितने भी डिटेल है वो भी आपको मिल जाएगा। और साथ में आप यहां पर फ्री में CIBIL Score चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उधर से आप अभी चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों फाइनली आपके दिमाग से जो CIBIL Score है इसकी जो डाउट्स है वो पूरी तरह से क्लियर हो चुका है। भैया CIBIL Score होता क्या है, किस किन किन फैक्टर के ऊपर ये डिपेंड करता है और कहां पर हम फ्री में CIBIL Score चेक कर सकते हैं। अब बात आ जाती है कि भैया हमारा अगर CIBIL Score है उसको हम इंप्रूव कैसे करते हैं। जैसे कि मैंने इधर आपको चार पॉइंट बताए हैं। सबसे पहले है जो है हमारे लोन की रीपेमेंट हिस्ट्री, यानी अगर हम कोई भी लोन लेते हैं, अगर हम उसको टाइमली चुकाते रहते हैं हर महीने, जैसे ईएमआई है अगर उसको पेमेंट करते रहते हैं तो उसका जो अपडेट है वो सिबिल में जाता है और जिस तरह हमारा जो लोन का रीपेमेंट जो सही समय पर होता रहता है तो हमारा CIBIL Score इधर बढ़ता है। उसके बाद दोस्तों आ जाती है क्रेडिट इंक्वायरी। आपने देखा होगा कि बहुत बार आप लोन लेने के लिए जगह जगह के ऊपर आप कई साइट्सों के ऊपर कई बैंकों में जाकर इंक्वायरी क्रिएट करते हैं, या अगर आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए तो जगह जगह पर आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हो। यानी अगर मल्टीपल इंक्वायरीज क्रिएट होती है तो इसका भी सिबिल के ऊपर एक बैड इंपैक्ट पड़ता है। यानी अगर आप बहुत ज्यादा इंक्वायरी क्रिएट करते हैं तो जिससे आपका CIBIL Score डाउन रहने की संभावना रहती है। तो इस तरह से हमें जो CIBIL Score में इंक्वायरीज से ज्यादा बचना चाहिए ताकि हमारा जो CIBIL Score है वो इंप्रूव रहे। तो नेक्स्ट फैक्टर आ जाता है हमारा हाई क्रेडिट यूटिलाइजेशन। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे क्रेडिट कार्ड आपके पास होंगे, या फिर आपके पास अगर आपने लोन लिया है तो अगर आपका क्रेडिट कार्ड है, अगर आपको 30% या 40% से ज्यादा की जो लिमिट है अगर आप उसको यूज करते हैं तो इसका भी एक बैड इंपैक्ट है आपके जो सिबिल के ऊपर देखने को मिलेगा। तो जब भी आपके पास कोई किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड रहता है तो जितनी उसकी लिमिट है उसकी लिमिट 30 से लेकर 40% से ज्यादा आप यूज मत कीजिए, नहीं तो दोस्तों उसका एक बैड इंपैक्ट उसके ऊपर आ जाता है। नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों हमारा जो क्रेडिट मिक्स, यानी कि जितने भी हमने लोन लिए है, मॉर्गेज लोन लिया है, हमने Personal Loan लिया है, किस तरह का लोन लिया, उसकी हिस्ट्री कैसी है, किस तरह से रिपेमेंट हुई है, यानी जो मिक्स है, क्रेडिट मिक्स है, इनके ऊपर दोस्तों जो हमारा CIBIL Score है पूरी तरह से डिपेंड करता है। यानी अगर हमें अपना CIBIL Score इंप्रूव करना है तो इन चार फैक्टरों को दोस्तों हम नज़र देखते हुए, इनको मेंटेन करते हुए हम अपने जो CIBIL Score को बहुत अच्छा मेंटेन कर सकते हैं। इधर 800 से ऊपर, 750 से ऊपर अगर हमारा CIBIL Score रहता है तो एक गुड CIBIL Score है। और इसी को देखते हुए दोस्तों जो बैंक्स हैं या जो फंड हाउसेज हैं, फाइनेंस हैं, एनबीएफसी कंपनी है, वो हमारे लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट भी तय करते हैं। तो फाइनली दोस्तों आप इधर पूरी तरह से समझ को सिबिल का जितना भी दोस्तों कंफ्यूजन था हमारे दिमाग में, अभी दोबारा से दोस्तों फिर मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप फ्री में अपना जो CIBIL Score है अगर चेक करना चाहते हैं तो दोस्तों जो Piramal Finance की वेबसाइट है, Piramal Finance के ऊपर जाकर आप अपना free of cost CIBIL check कर सकते हैं। और इनके दोस्तों जो और भी प्रोडक्ट्स हैं, Business Loan है, जो और और भी आपको जो लोन के ऑप्शन मिल जाएंगे, उनको पूरी तरह से एक्सप्लोर कर सकते हैं। दोस्तों जो Piramal Finance का लिंक है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इधर जाकर दोस्तों आप फ्री में अपना CIBIL Score चेक कीजिए और इनके जो और बहुत सारे लोन के ऑफर है उनको एक्सप्लोर कीजिए। फाइनली दोस्तों सिबिल की इस video के ऊपर आपका क्या कमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। आपको ये video कैसी लगी मुझे वो भी जरूर बताइएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह इंटरेस्टिंग video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।